क्रेशिन अपर इट देखेंगे डप चलिए माने क्रेशिन पढ़ लिया है हमरे पार दो वायर है AOB और COD जो भी तेक दूसरे के उपर इस तरह से रखने हो है ठीक है? और यह mutually perpendicular है ठीक है? अभी कह रहे हैं कि यह point P है is lying at a distance D from O अभी को अलाओ डारेक्शन परपेंटिकुल अभी का प्लेन कंटेनिंग अभा है तो यह जो प्लेन आपको दिखाई देगा है इस प्लेन के ठीक ऊपर इस प्लेन के ठीक ऊपर पॉइंट को से D distance प्लेसे परपेंटिकुल अभी को नजर करिए इस जिवे पर आपको magnetic field की value find करना है बस वाद बादेल ठीक है यह point यह distance आपका small d है यह जो distance है small d है यहाँ पर आपको find करना है ठीक यह और चीज़ तो पॉपी पर नहीं find आ सकती है तो where is it इसकी वज़े से यहाँ पर point d पर जो magnetic field होगा वो कितना होगा magnetic field at point p due to यह i1 current है इसमा आपको परण जा रही है due to i1 current कितना होगा b1 is equal to mu not upon 2pi infinitely long wire मांके चलना पाएगा आपको क्यों questions if long इखवगा थाव infinitely long मांगे जिए mu not upon 2pi i1 upon यह जो distance है इस wire से perpendicular distance कितना है d है upon d right इस तरह से हम पकरेंगे इस तरह से इस तरह से पकड़ेंगे तुमी लेका आए हाँ इस wire current कितरे से flow होगी है जो field lines होगी वो किस तरह से जा घी है तो इस ना इस तरह से आए और लाट एक है ऐसे है, बस रज़ भागे, ठीक है, तो जो इस point पर, point D पर, जो tangent line और प्डॉकर होगे, ऐसे चाहिए न, मैंगे, फिल अनॉांस हिस्ता है, तो इस point पर, जो tangent line प्डॉकर होगे, वो कैसे जाएगी है, उधर के तरफ जाेगी है, इस point पर, on D पर, कैसे जारी tangent तो जो बीवन की जो डारेक्शन है वह एक्चली मैं यहां पर उना है रहा हम बीवन ऐसे है बहा समझ भागे ठीक है यहां पर लिखी लिए डारेक्शन ऐसे देखी है कि मैंने कि अलॉग ओसी डी है कि इसी तरह से मेंटिक फिल्ड एट पी ड्यूटू आइटू करेंट इसकी में इसे कितना होता है तो अपकी बार हम ऐसे पकड़ेंगे तो अपकी बार जो रिंग होगा वह इस तरह से जाएगा ऐसे समझे कि मैं लिजी कल मैंने इस वाय तो वहां निकाल लिया तो जो इस तर इस तरह करेंट फ्लो रिया और मैं ऐसे पाल है इस तरह से पने उली होई लाई लाइख थिका तो इस तरह से जाएगा ठीक है तो यहां पर जो टेंट लाइन करवकी कैसे होगे तोउर्स टेस यानिकि आफ्स एसे इधर की तरफ टीक है एधर इस जेट रिजी है एसे अबहर होगा, डार्शन बीटू के ऐसे होगी, यह है बीटू, निव नॉट अपॉल टुपाई, आई पॉल आइपॉल इसक्त आइपॉल है तो जो रिसेल्टेन्ट आएगा वही हाजाएगा आपका, दी, अटर बीटू, इस इकॉल टू बीटू हो जाएगा तो हो जैगा न is equal to ho gya vector b1 plus vector d2 इसका magnitude होगा वो होगा रूट d1 square plus b2 square plus d1 cos 90 हो जाए गए यह यह 90 दिनी पर हो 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 ठीजह then, तो बस E-value यह टोट कम लीजह तो square हो फेर बाहर ही आ जाएगा जो पेर बाचे के वो क्या बचे आएगा आपके रहा लेगा मु नाट बहार हो गया अडर्वोट मु नाट अपान 2pi I1 अपान d का square प्लस मु नाट अपान 2pi i2 अपान d का square ठीक है जो constant अब है इसको बहार निकालेगे रहो हो जो ही square है वो बहार आ जाएगे तो मु नाट बहार आ गया तू पाई बाहर आगिया और एक डी बाहर आगिया अधर के का बचना है अंडरोप आई वन स्कॉर प्लस आई टू स्कॉर ठीक है तो जो भी आपको ऑप्शन से लेगे इंचारों में से और ये इस वाल आपको टिक पर देजेगा ठीक है तो इसके बाद जो अगला क्वेश्चिन है इसमें मुझे कुछ थेयरी आपको पहले पढ़ना जीए कि अगर थेयरी नहीं बताम गातो आपसे यह क्वेश्चिन भी सांगा नहीं है तो जा मिलेगा तो मैं ख्यारी की बाद कर रहा था एक अच्छी निमेरिकल ऐसा है कि जैसे यह निमेरिकल कुछ इसका है और इसकी वज़े से आपको सेंटर पर मेग्मेटिक्शन ही चांट करना है तो जो आप लोग को अभी तकम ने जो ख्यारी पढ़ाई है ठीक है वो इस पैस्टर को समझना है मैं अभी आपको उसी चीज़ पर लेक्शर देने वज़ा रहा हूँ यसे करने आप लोगों को यह डेरिवेशन कर वाया था एक मेग्नेटिक फिल्ट दू एन इंफाइनाइटल लॉंग स्क्वेट परन करिंग कंड़क्टर तो इंफाइनाइटल लॉंग स्क्व तो यह डेरिवेशन आप लोग पहले दे देजिएगा उसके बाद भी किसी थोड़ सा देखेगा तो मैंने बस यहां पर रिमाइंट कर दे रहूँ आपको कि यह माल लेजिए मेरे पास फाइनाइट लेंध का बायर है और इससे और डिस्टेंस पर आपको मेग्नेटिक फि अचे यहां से ही एंगल थीटा 2 है तो आपका जो रेज़ार आता है और यह यहां देखर देख है अपका ृ मिए नौट अपोल फोर करई आई वायर cos theta 1 minus cos theta 2 minus theta 1. इसके बाब आप व्याद होगा कि अगर आप ये वाला इंगल अगर आप लेना चाहते हैं, जैसे इस येंगल को मैं 5-1 बोह रहा हूं, इसको 5-2 रहा हूं, ठीक है? तो अगर आप जावाता questions में येंगली दिया रहता है, तो इसको हम convert कर लेते हैं, तो जैसे यह exterior angle है theta 1 is equal to sum of the interior angle इस triangle इस right angle triangle में देखेंगे ठीक है is equal to 5 1 plus 90 और इस वाले triangle में कर बात करें तो यह angle theta 2 plus यह angle 52 plus यह angle 90 is equal to होगा इसके 180 degree तो यहां से आख को theta 2 की जो value मिल रही थी वो आजिती ही 90 minus phi 2 phi 2 ठीक है तो यहां से आपने जो theta 2 की value मिल रही है वो मिल रही 90 minus phi 2 then b is equal to किसके आ जाएगा mu naught upon 4 pi i by r right जरब रही लिपूट कर लिजे cos theta 2 की जो रही है 90 minus phi 2 minus cos 90 plus phi 1 ठीक है cos 90 minus theta first quadrant तो first quadrant में all positive होती है तो इसका मिल भी positive है 90 के change हो जाएगा साइन आ जाए गए है तो mu naught upon 4 pi i by r कितना हो गया sin phi 2 ठीक है 90 plus theta 90 plus सम एंगल किसे हो गया phi 1 plus phi 2 sin phi 2 ठीक है तो यह जो आपका पास है रिजर्ट है यह ठीक है अपने जेगे पर ऐसा कुछ गड़बण नहीं है आम तोर पे लगभग आपके 90 को से ही सौट हो जाते हैं और सावर यह है कि अगर जो finite length का wire है अगर आपको magnetic field इसके सामने ना निकालके माल लेजिए यहां पर किसी प्रब्लम होचाए अब जाप एक जाए तो अब जाप ध्यां से देखो यह जो पॉइंट एक्स है यह जो पॉइंट वाइंट है यह जो पॉइंट एकस है इस पॉइंट पी से कितने डिक्री का तो थीक है अब यह जो आपके पास फाइनाइट लेंथ का वायर है यह वाज़ा है यह एकस और यह यह एकस तो इस वायर से जो पर्पेंडिक्रूर डिस्टेंस आ रहा है वो मुझे वर्चुल पर्पेंडिक्रूर डिस्टेंस लेना पड़ेगा कि वायर मेरा सिर्फ यहांस यहां तक है तो यह जो पर्पेंडिक्रूर डिस्टेंस है यह है कैपिटल आर यह जो यहां पर कैपिटल आर आपका रखा हुआ है तो इस वायर से पर्पेंडिक्रूर डिस्टेंस आ लेकिन अब की बार यह जो पॉंट P है वो पॉंट P इस वायर के सामने नहीं है बलकि कहीं पावर है नहीं चाहिए ठीक है तो इस पॉंट P पर जो रमेटिक की लिए रहा है इस एंगल को तो थीटा बन बोल दिया आपने यह जो पॉंट वाई से जो एंगल बन रहा था वो थीटा टू बन रहा था तुजरा यहां पर जान देंगे यह हो गया थीटा टू बास में ग्राव लेगा तो जब आप डेरिवेशन करेंगे तो यहां को प्रिजल्ट एस इस जैसे ही रिखा हुआ है जैसे कि वैसे ही आएगा यानि कि जो बेग्रिटिक फील्ड आएगा वो आएगा आपका मू नॉट अपाल फोर पाई आई बाई आर कॉस्ट थीटा टू माइनस कॉस्ट थीटा वन यही आएगा इसको को तो दिखा देंगे लेकिन अच्छा जान स प्रफाइगा यह है और इस पर्पेंटिकुलर से यह जो पॉइंट वाई है यह वाला जो अंगल बन रहा इस पाईट को में पू लेख दूँ यहाप रगम मैं इस पाईट को फू यह जरा है ओ पी वाई यह वाला जो अंगल है वह है फाई टू तो अब की बार यह ब्रीटमेंट आपका चेंट हो जाएगा जो हमने यहाँ पर अली लिया था तो अब जो आएट आ सब्सक्राइब लिए तो इस वाले राई आंगल ट्राम की बात करेंगे हैं वह हमने पहले भी यह लिया था ओ पी एक्स वाला ही लिया अबकी बाद भी O, P, X ही राइटेंगे रहे हैं, तो ये जो exterior angle है, theta 1, ये होगा sum of the interior angle, let us know, 5, 1, plus 90, ये वाल हैंगे 90 है, टीक है, डूसरा, इस वाले right angle राइटेंगे में, O, P, Y, इसमें कहले मुझे इन तीनों का sum 90 कर रहा था मैंने, जान देजे रहा है, लेकिन अबकी बा है, और वो interior angle के sum के equal आएगा, यानि की phi 2, plus 90, यानि जो theta 2 है, वो आदा phi 2, plus 90, right न, तो इसका मत्वर जब आप theta की value जो put करोगे, तो b is equal to mu naught upon 4 pi, i by r, cos, कितना आएगा, 90, plus 51, minus cos, 90, जो theta 2 है, 90, plus 51, is that clear, तो ज्वाब इसको solve करोगे, तो यह जो answer आएगा, mu naught upon 4 pi, i by r, मैं चोपास हो कटर मैं तुब है जो एगा, सही आएगा, cos 90 plus theta, किसो जाएगा, second quadrant लो, second quadrant लो, cos negative होता है, और यह change होले आएगा, यह बन जाएगा, sin 52, यह बन 90 plus, यह भी negative हो आएगा, तो minus minus यह बन जाएगा, plus sin 51 हो गया, तो और जो आपके पास इसके लिए जो answer आ रहा है, वो आ रहा है, बीजिक पड़्टू, mu naught upon 4 pi, i by r, sin 51 minus sin 52, तो त्याँ जीदिका, पहले sin 51 plus 52 आ रहा है, अब sin 51 minus 52 आ रहा है, यहाँ पर आप अगर memorize करना चाहते हैं, कुछ बात याद रखना चाहते हैं, तो आपको यह बात याद रखनी है, कि 51 और 52 में जो ankle छोटा होता है, जैसे कि इसमें यह वाल एंगल छोटा है, तो वही एंगल, वही जो एंगल है, वह आपको negative लेना है, बस, यह मतलब उसका sign है, उसका negative लेना, sign of this angle will be negative, ठीक है, तो यह एक exclusive case है, जो आपको धान डखना चाहिए, क्योंकि जब आप questions के होती है, तो ज़्यादा पर चीज़ें हम लोग पढ़के ही जाते हैं, ठीक है, लेकि जब आपको जैसे question जरूर, करना है आपको, इस question जरूर कहीं नहीं कहीं राया ही होगा है, कभी मुझे इससा बतानी की जरूर पढ़ लगी है, नहीं तो आप इस बतानी की जरूर पढ़ती हुए, ठीक है, तो आप इस question को solve कर दे रहे हैं, बहुत ज़्यादी सी question अब आपको solve हो जाएगा, ज़्याद वक्याद दे रहे हमेहां है, ठीक है, तो जरूर ध्क देंगे अब आप लोग, यह मेरे पास एक शीप हो, कि सारी साइट से एग है, जितनी भी साइट है, उससाभ कि सब लिख्व है, यह सारी साइट है, तो, अब आपको यहुआ पले है, जोरूर। तो अब आपको यहां पर जो मैंने की फिलिट करना है वो सेंटर पर फाइंड करना है इस यहां पर एक बाद ध्यांद देजिए कि जो सेंटर है पूरा कर पूरा की पूरा अंगेंगल जो बन रहा हैक। वो केंना अंगल है? 360 तो किसी भी दू वर्टिस से यह जो एंगल बनेगा यह LP नतना है इस फई ऐस़ह ₗ केंट यह और पाइंट ऒगी सिंट कर रहा है। वो कितना आगा वो, वो 60 डिगरी आएगा, अब इस 60 यहां से आएगा, इस 60 फिर यहां से भी आएगा, फिर यहां से भी 60 आएगा, फिर यहां से भी 60 फिर यह वाला इंगल भी 60 बन जाएगा, तो टोटल कितना आगा, 300 साफ हो जाएगा ना, अच्छे, अब वो, अगर आप क से निकाल दो ठीक है और डारेक्शन गी सबकी सेम रहेगी तो उसका कितना साइड है वान टू थी फोर फाइफ सिक्स सेवन एक नाइन टैन लेवन तो मैं इस साइड की वज़े से मैंने इस पॉइंट को भी कुछ लिखना चाहूँगा तो मैं इस पॉइंट की वज़े से या एंट की वज़े से या इक की वज़े से या डी आई की वज़े से अगरा इस पॉइंट पर मैं रडी फाइंट कर जाएंगा अजर आप में एक की वज़े से निकांद लिया तो नेक में इस फिल्ट अपना है फिर वह कितना जाएगा उसका ट्रूंट टाम हो जाएगा तो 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 मैं काम कर दे रहा हूं थोड़ा समझाने के लिए मैं इतने हिस्से को मैं अलग कर दे रहा हूं ठीक है तो मैं इतना हिस्सा यह आपके लिए अलग कर दे रहा हूं यह हिस्सा कुछ ऐसे है और फिर लिए कुछ ऐसे है ठीक है बिल्कुल क्लियर अच्छो और यह आपका सेंटर है यह जो सेंटर है यह 60 degree के एंगल पर है 60 पर है इसमें तो कोई दो रहा है दिए ना तो चुकि ये दोनों साइट बिलकुल एक्वल है तो सिमेट्ट्री से आप ये भी समझ सकते हो कि ये एंगल आपका 30 आ रहा हुगा 30 इधर 30 इधर विदी ठीक है अच्छा अगर इससे अगर में इसको आगे बढ़ाऊं अगर में इसको आगे बढार देगा हुगन तो ये एंगल कीतों हो जाएगा 90 इधर आपका 30 ही तो तो ये वाला एंगल कितना है ये वाला एंगल आपका 60 आगेगा ठीक है अच्छा तो तो नेमिंग नहीं करी किया, F, L, E, यह हो गया F, यह L, और यह E, ठीक है, और current जो है इस तरह से फिन हो रही है, ऐसे, आप जो magnetic field निकाल देगा, इस point O पर, यह जो point O है, यह point O, ठीक है, इस point पर जो magnetic field निकालते हैं, सिर्फ इस वायर की वज़े से निकालते हैं, जो F, L, उत सबहा जाए, ठीक है, तो ज़्यान दीजिए, फिर ज़्यान दीजिए, बट्रों से भी है, अभी-अभी मैंने आपको कुछे, एक चीज बताई है, और यह आपको इसकी ज़रूरत पढ़े यहां पर, ठीक है, आपकी बार, यह जैसे finite length का wire है, और इस finite length से जो perpendicular distance लेना है, इसके सामने नहीं पढ़ रहा, इसके लीच है पढ़ा तो इससे perpendicular distance यह बट्रों से वर्चुअ एक प्रस आ रहा है, तो यह जो wire है, वो सिर्फ यह हो तक है, तो इसको जब मैंने पीछे की तरफ बढ़ाया, ठीक है, तो इससे जो perpendicular distance आ रहा है, वो यह आ रहा है, क्या रहा ह आइस पॉइंट का कुछ नाम ढूं, तो चलो मैं इस पॉइंट का नाम निक दे रहा हूं, यह तो नहीं रखा है, कहां तरह है है, A, B, C, D, A, G, H, I, J, K, L, मैं इस पाइंट को M लिक दे रहा हूं, बस सन्नला है, इस स्वीदर की बात की जा रहे, देको यहां से यहां तक वह हम केबल इसको इस्टड़ी था हैं अच्छा है तो बताईए इस से जो ये एंगिल था वो कितना था ये 5 1 तो इस से ये वाला जो एंगिल है वो कितना है बताए 60 दिगरी ये नहीं है ये टूटल 60 है न तो 5 1 की वैल्यू कितनी आ रही है और जो लोवर पॉइंट है ये वाला वाई इससे कितनी डिगरी के एंगिल बन रहा है तो ये जो लोवर पॉइंट है ये अपने पर्पेंटिगुलर से कितनी डिगरी के एंगेल को मह रहा है, 30 बंग्री ना है जो 5 2 की वैल्यू है 35 इ tel आर टी है तो इसके लिए नहीं इसके लिए तो अंसर प्लस आ रहा जाए और अगर आपने इसको कड़ा तो तो कितना हो दिया यह बी इस इक्वल टू बी इस इक्वल टू 12 टाइम आफ 12 टाइम आफ मूझा अपन 4 पाई आई बाए आर अब यह आर यानि कि यह था पनिक्लर डिस्टेंस आप मुझे लेखना है इसका मतलब यहां से यहां तक का रहा है हो कितना रहा और इसका मतलब तो आधाल के इंगल कौन सा निगेटिवी जा तो इंगल array two का उसको नेगेटिव उसके साइन को नेगेटिव लेगा है तो साइन सिक्स्टी यह आपको यह वाला पॉजिटिव रखना है और यह चोटा हिंक लागा 30 इसको नेगेटिव लेगा है अभी अमसे रखाऊगा उसी प्रहप ठीक लगा लेजएगा ठीक है ना वास समझेबा आठे बच्चों 12 time of no not upon 4 pi i by a sign 60 value on root 3 by 2 sign 30 value 1 by 2 स्वाल करें इसको तो यह 2 हो जाएगा LCM और यह 2 से 6 time pencil हो जाएगा यह ठीक है तो यह हो जाएगा नौट अपान 4 5 आई बाइ ए 6 time of अगरोट 3-1 अगरोट 3-1 अगरोट 3-1 अगरोट 3-1 बस अगरोट 3-1 बस बहाए इस पहुत थेरी का आप मेद रखेगा यह उच्वासा अलग्से थे ओरी है हाँ यह यह जरू धान रखेगा तो नेगटिव लेना कौन साएगा जो एंगल छोटा है वही आपको नेगेटिव लेना हमें ठीक है किसमें कन्फीजन हो सकता है कि साइन 5 1-5 करो यह आई यह आप कुछको भी 5 1 और 5 2 को अगरोट लिख सकते हो ना तो आपको यह बहुत अच्छे लिए कि जो आइंगल छोटा है वही वाल्यू नेगेटिव वल्टा है यह बहुत खारी किसमें किसमें का क्षेए वाल्यू तो कुछ